हिमाचल में हुए प्रदेश के राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ बड़ा गेम हो गया। छह विधायकों ने BJP के उम्मीदवार हर्ष महाजन को Cross Voting कर विजय पताका लहरा दिया। अब सवाल है कि क्या होती है Cross Voting और इससे पहले कब कब हुए थे ऐसे मामले। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से आपको बताते हैं। इतिहास गवाह है कि Cross Voting की घटनाएँ होती रही हैं। राज्यसभा चुनाव के दौरान हर पार्टी के विधायक अपना मत तय करते हैं। वोटों को पार्टी के मुखिया को दिखाया जाता है। इसके बाद उसे सभापति के पास जमा कर दिया जाता है। जब विधायक अपनी पार्टी के उम्मीदवार की बजाय किसी अन्य पार्टी के उम्मीदवार को वोट देता है तो उसे Cross Voting कहते हैं। 27 फरवरी को हुए राज्यसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश, कर्नाटक और हिमाचल प्रदेश के विधायकों ने जमकर Cross Voting की थी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो राज्यसभा चुनाव और राष्ट्रपति चुनाव में Cross Voting होती रही है। राज्यसभा चुनाव के लिए पहली बार उन्नीस सौ अट्ठानवे में Cross Voting हुई थी। तब कांग्रेस ने उन्नीस सौ अट्ठानवे के महाराष्ट्र राज्यसभा चुनाव में नजमा हेपतुल्ला और राम प्रधान को उम्मीदवार बनाया था। कांग्रेस का उम्मीदवार अपनी ही पार्टी के विधायकों की Cross Voting की वजह से हार गया था। कांग्रेस के एक वर्ग ने इस हार का कारण sharad pawar को ठहराया था। पवार उस समय कांग्रेस में थे और लोकसभा में विपक्षी नेता थे। माना जाता है कि इसी घटना की वजह से sharad pawar ने कांग्रेस से अलग होकर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी की स्थापना की थी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो साल 2018 में एक इंटरव्यू में sharad pawar ने कांग्रेस पार्टी छोड़ने को लेकर खुलासा किया था। हालांकि इसके बाद ओपन बैलेट का नियम भी लाया गया, जिसके कारण हर विधायक को अपना मत पार्टी के मुखिया को दिखाना होता है, लेकिन इसके बाद भी ये सिलसिला जारी रहा। साल 2022 में हरियाणा के कांग्रेस नेता कुलदीप बिश्नोई ने Cross Voting की थी। वह बाद में BJP में शामिल हो गए। इसी चुनाव में राजस्थान से BJP नेता शोभा रानी कुशवाहा ने भी Cross Voting की थी, वो भी पार्टी से निकाल दी गई। साल 2016 में उत्तर प्रदेश से कांग्रेस के छह नेताओं ने BJP के लिए Cross Voting की थी। पार्टी ने सभी को निष्कासित कर दिया था। 2017 में कांग्रेस की अपील पर दो नेताओं के वोट खारिज हो गए थे, क्योंकि इन दोनों ने अपना बैलेट पेपर अमित शाह को दिखाया था। इसके बाद कांग्रेस के अहमद पटेल राज्यसभा सांसद बने। ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें inkhabar का डिजिटल प्लेटफॉर्म।